हेलो my dear student, आप सभी का अपनी Eklavya Academy Meerut परिवार में स्वागत है। तो हमारा अभी आजकल जो चल रहा है एक्सटेंशन एजुकेशन चल रहा है, पर होम मैनेजमेंट में हमारा एक टॉपिक था फ्लावर डेकोरेशन, पुष्प सज्जा वाला, उससे कुछ क्वेश्चंस रह गए थे। किसी स्टूडेंट ने पूछा भी था, कहा भी था कि मैम उससे रिलेटेड आपने क्वेश्चन नहीं कराए, तो उसी से रिलेटेड हमने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, ठीक है। तो आज हमको उनको देखते हैं ये जला, और हमारा जो टॉपिक रह गया था उससे रिलेटेड हम आज अपने क्वेश्चंस करते हैं होम मैनेजमेंट में। तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, मांडला एक फर्श सजावट है, यह कहाँ का है, ठीक है। मांडला हमसे पूछा है कि एक फर्श सजावट है, मतलब जो एक नीचे बेस में बनाई जाती है, ठीक है, फर्श को सजाने के लिए, ये कहाँ की है। तो मांडला जो है ये हमारी डी ऑप्शन राजस्थान की है, ठीक है। और तमिलनाडु में हमारा क्या फेमस है, कांजीवरम के लिए हमारा तमिलनाडु फेमस है। बंगाल में हमारा कांथा है, ठीक है। बंगाल में हमारा क्या आएगा, कांथा आएगा। कांजीवरम हमारा कहाँ हो गया, तमिलनाडु हो गया। बंगाल में हमारा कांथा हो गया। गुजरात में हमारा साथिया हो गया। और अगर हमसे पश्चिम बंगाल पूछेगा तो हम बताएंगे अल्पना। अल्पना का संबंध किससे है, पश्चिम बंगाल से है। और महाराष्ट्र से अगर पूछे तो महाराष्ट्र से आप बताएंगे वर्ली आर्ट, ठीक है। वर्ली आर्ट का संबंध कहाँ से है, तो महाराष्ट्र से है, ठीक है। मांडला पूछा था तो मांडला का संबंध किससे है, राजस्थान से है। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टुकड़ों को जोड़कर जब एक वस्त्र बनाया जाता है तो उसे इस रूप में वर्गीकृत किया जाता है। बहुत सारे टुकड़े हैं, मानो हमने कलरफुल छोटे-छोटे टुकड़े ले लिए और उनको जोड़कर क्या कर दिया, पेस्ट करके क्या कर दिया, हमने एक डिजाइन बना दिया। अब ये जो डिजाइन बना ये क्या कहलाता है, क्या ये संरचनात्मक कहलाता है, सजीव, सजावटी या अमूर्त, ठीक है। जो भी हम ऊपर से कोई भी डिजाइन बनाते हैं, कोई एम्ब्रॉयडरी करते हैं या वस्त्रों की कतरन को लेकर डिजाइन तैयार करते हैं, तो ये सब हमारे किसके अंतर्गत आते हैं, सजावट के अंतर्गत आते हैं। राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका सी। अगला क्वेश्चन है, अनुपात से तात्पर्य है मापों एवं क्षेत्रों का एक दूसरे से संपूर्ण रूप से संबंध, यह कथन किसका है, ठीक है। अनुपात की डेफिनेशन है कि मापों एवं क्षेत्रों का एक दूसरे से संपूर्ण रूप से संबंध किसका कथन है, तो ये हमारा स्टेला सुंदर राज का है, ठीक है। डेफिनेशन किसकी है, स्टेला सुंदर राज की है। अगला क्वेश्चन है, यह विशेष रूप से सजावट में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। सजावट में विशेष रूप से क्या प्रयोग किया जाता है, कढ़ाई, कैंची, कतरन, हल्का कतरन या अत्यधिक कतरन, ठीक है।
तो ये जो हमारी कतरन होती है ना, छोटे छोटे कलरफुल हमने कपड़े ले लिए, उनकी कतरन इकट्ठी कर ली, उनको पेस्ट करके हमने कोई डिजाइन बना लिया, उनको जोड़कर उनको सिलाई करके हमने क्या एक नमूना तैयार कर दिया, तो वो क्या कहलाता है? सजावटी कहलाता है, ठीक है। और विशेष रूप से सजावट में हम किसका प्रयोग करते हैं? कतरन का ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? बी हो जाएगा। अगला है, एक दिशा जो मकान को अगले हिस्से के निर्माण के लिए ठीक नहीं है, ठीक है। वास्तु के हिसाब से माने या जब हम अपने घर का निर्माण करते हैं तो एक दिशा होती है जो अच्छी नहीं मानी जाती, वो दिशा कौन सी होती है? हमारी दक्षिण दिशा होती है, ठीक है। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? बी हो जाएगा। अगला है, किसी भवन के चारों ओर खाली स्थान छोड़ने के मानक को क्या कहते हैं, ठीक है। हमने किसी मकान का निर्माण किया, उसके चारों तरफ क्या करा हमने? खाली स्थान छोड़ दिया। आजकल लोग उस खाली स्थान में पेड़ पौधे लगा देते हैं, ठीक है, शुद्ध वायु उससे घर के अंदर आती रहती है और देखने में भी वो सुंदर लगता है। तो ये जो सुंदर खाली स्थान छोड़ा जाता है ये क्या कहलाता है? क्या ये रुकावट कहलाता है, संवातन कहलाता है, खाली स्थान कहलाता है या भूदृश्य कहलाता है, ठीक है। तो ये जो खाली स्थान छोड़ा जाता है इसे हम क्या कहते हैं? भूदृश्य कहते हैं, ठीक है। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? डी हो जाएगा। अगला है, अपहोल्स्ट्री का उपयोग किया जाता है, किस लिए अपहोल्स्ट्री का प्रयोग किया जाता है? ये पीवाईक्यू है, पहले भी आपने पढ़ा होगा, ये वाला क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम में कि अपहोल्स्ट्री का जो हम उपयोग है वो किस काम के लिए करते हैं, तो हम करते हैं फर्नीचर को ढकने के लिए, ठीक है। ये क्या है? ये फोम की गद्दी की बनी हुई होते हैं, अगर इनको हम फर्नीचर के लिए ऊपर डाल दें तो देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं और फर्नीचर की क्या होती है, इससे सुरक्षा रहती है, सुरक्षित रहते हैं, ठीक है। तो फर्नीचर को ढकने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? अपहोल्स्ट्री का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, फर्नीचर के इतिहास में बारोक शैली का कौन सा काल है, ठीक है। बारोक शैली का कौन सा काल है? तो आप याद रखेंगे 1775 से लेके 1800 तक का क्या है, बारोक शैली का काल माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, फर्नीचर की दरारों को भरने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। फर्नीचर जब काफी पुराना हो जाता है तो उसमें बीच-बीच में दरारें पड़ जाती हैं, ठीक है। अब ये तो है नहीं थोड़ी बहुत दरारें पड़ गई और हमने नया फर्नीचर खरीद लिया, हम क्या करते हैं उनको नया रूप दे देते हैं, उनमें फिलिंग कर देते हैं। अब उनको भरने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? क्या पुटिन और मोम का करते हैं, लकड़ी के बुरादे का करते हैं, फेविकॉल का करते हैं, लाख का करते हैं? तो हम पुटिन या मोम का प्रयोग करते हैं फर्नीचर की दरारों को भरने के लिए। अगला क्वेश्चन है, हाइजीन शब्द हाइजिया से लिया गया है जिसका अर्थ है, ठीक है, इसका क्या अर्थ है? हाइजीन जो शब्द है वो हाइजिया से लिया गया है और जिसका अर्थ है ग्रीक की देवी, ठीक है, ग्रीक की देवी का नाम है और ये किससे है? जो ये हाइजिया से लिया गया है। अगला है, जापान में पुष्प सज्जा को क्या कहा जाता है, ठीक है। पुष्प सज्जा जो मेनली संबंध है वो जापान से है और जापान की पुष्प सज्जा को क्या कहा जाता है? हमारा इकेबाना कहा जाता है। अब इकेबाने का अर्थ होता है जीवित फूल, ठीक है। इसका अर्थ होता है इकेबाने का जीवित फूल होता है, ठीक है। इकेबाना क्या होती है? पुष्पों की सज्जा होती है। जापानी जो लोग होते हैं वो पुष्प सज्जा वो क्या मानते हैं, जो हमारी आत्मा है वो अमर है, ठीक है। मनुष्य का जो शरीर है वो तो क्षण भर का है, लेकिन जो आत्मा है वो अमर है। तो वो क्या करते हैं, इस कोई आध्यात्मिक रूप से उन्होंने जोड़ दिया है और वो इसी रूप को ध्यान में रखते हुए क्या करते हैं, पुष्प सज्जा करते हैं। और इसी पुष्प सज्जा को जापान में क्या कहा जाता है, इकेबाना कहा जाता है, ठीक है। राइट ऑप्शन हो गया इसका डी। अगला है, लंबी पुष्प सज्जा कहाँ के लिए उपयुक्त होती है, ठीक है। जो हम ये लंबी पुष्प सज्जा करते हैं ये कहाँ के लिए उपयुक्त होती है, हमें ये बताना है। तो ये क्या घर के मध्य में, घर के मध्य में करेंगे लंबी पुष्प सज्जा तो वो अच्छी नहीं लगेगी, सिमेट्री नहीं बनेगी, मेज पर, घर के कोने पर या अलमारी पर। तो जो भी लंबी पुष्प सज्जा होती है वो घर के कोने पर की जाती है, ठीक है। राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका सी। अगला क्वेश्चन है, फूलों की व्यवस्था का उद्देश्य चारों ओर खुशी, जीवन, सौंदर्य भरना है, यह किसने कहा है? जो फूलों की व्यवस्था है ना, जो हम फूलों का उपयोग करते हैं, उसका जो उद्देश्य होता है वो क्या है, जीवन में खुशी, ठीक है, और उसमें क्या है, सौंदर्य भरना। तो ये डेफिनेशन किसने दी है, ये हमारी ए एच रट ने दी है, ठीक है। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जापानी पुष्प सज्जा इकेबाना में सबसे बड़ी जो टहनी है वो किसकी घोतक होती है, ठीक है, किसको डिनोट करती है। तो ठीक है, ये हमारी एक रेखा होती है जिसे हम सिफर रेखा भी कहते हैं, सिफर रेखा होती है, ठीक है, 180 डिग्री पर। यहाँ पे क्या होती है, तीन रेखाएं होती है। पहली होती है 19 डिग्री पे, ठीक है, ये होती है हमारी 75 डिग्री पे, और ये होती है हमारी 45 डिग्री पे। अब ये जो 19 डिग्री पे होती है ये होती है हमारी शिन, ठीक है, 75 डिग्री पे होती है शो, और ये होती है हमारी हाइकी। अब सबसे लंबी जो होती है ये कितने डिग्री पे है, 90 डिग्री पे है, और इसको क्या कहा जाता है, सिन कहा जाता है। और ये किसका संबंध है, इसका स्वर्ग या ईश्वर, ईश्वर से और स्वर्ग से इसका संबंध है, ठीक है। जो हमारी ये 75 डिग्री पे है जिसे हम शो कहते हैं, ये किसको घोतक होती है, किसको दर्शाती है, तो ये दर्शाती है मनुष्य को, ठीक है। अब ये जो 45 डिग्री पे होती है हाइकी जिसे कहते हैं, ये दर्शाती है हमारी पृथ्वी को, ठीक है, अब ये जापानी पुष्प सज्जा में इकेबाना की सबसे बड़ी टहनी हमसे पूछी थी जो 90 डिग्री पे है, जिसे हम सिन कहते हैं, ये किसको दर्शाती है? ये हमारा स्वर्ग और ईश्वर को दर्शाती है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? ए हो जाएगा, स्वर्ग। ठीक है, मनुष्य को दर्शाती है शो, जो कितने डिग्री पर है? 75 डिग्री पे। पृथ्वी जो होती है ये हमारी 45 डिग्री पे होती है, जो हाइकी होती है। ठीक है, इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इकेबाना एक उदाहरण है। ठीक है, इकेबाना किसका उदाहरण है? तो इकेबाना जो होती है ये जापानी पुष्प सज्जा होती है। जापान में जो पुष्प सज्जा की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? इकेबाना कहते हैं। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी पुष्प सज्जा नहीं है? ठीक है, शोका दिया है, मोरीबाना दिया है, सोएबाना दिया है, इकेबाना दिया है। तो देखो जापानी में पुष्प सज्जा जो होती है उसे क्या कहते हैं? इकेबाना कहते हैं। अब ये इकेबाना हमारा चार प्रकार का होता है। ठीक है, नाजीरे, रोका, रोका, शोका, ठीक है, और मोरीबाना। ठीक है, ये एक ही बना, एक ही बाना जो पुष्प सज्जा है वो चार प्रकार की होती है। नाजीरे होती है, रोका होती है, शोका होती है, मोरी बाना होती है। रोका लिखा हो या रोका लिखा हो, ठीक है, ये एक ही नाम है। ठीक है, अब पुष्प सज्जा नहीं है, देखो शोका भी हमारी पुष्प सज्जा है, मोरी बाना भी हमारी पुष्प सज्जा होती है, ठीक है, इकेबाना भी हमारी जापानी पुष्प सज्जा है, लेकिन जो ये सोएबाना होती है ये पुष्प सज्जा नहीं होती। ठीक है, राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मोरीबाना एक तरीका है। ठीक है, मोरीबाना क्या है? इकेबाने का एक प्रकार है, पुष्प सज्जा का एक प्रकार है, तो ये क्या है? पुष्प सज्जा का एक प्रकार है। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? राइट हो जाएगा। और इसमें क्या है, हम उथले व चपटे फूलदान का प्रयोग करते हैं, फूलदान का प्रयोग करते हैं। ठीक है, ये क्या है? 19वीं सदी की पुष्प सज्जा है। ठीक है, 19वीं सदी की पुष्प सज्जा है। इसमें हम उथले और चपटे फूलदान का प्रयोग करते हैं। इसमें जो हम फूलों का लगाते हैं ना, एडजस्ट करते हैं, तो पिन की सहायता से करते हैं। ठीक है, राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? बी हो जाएगा। अगला है, प्रकाश दृढ़ता की दर निर्धारण की सीमा कितनी है? ठीक है, ये हमें बताना है। तो एक से आठ कितनी है ये सीमा? एक से आठ है। ठीक है, राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका एक से आठ। अगला है, बल्ब टेबल लैंप में प्रयुक्त होते हैं। ठीक है, हमारे एक बल्ब होते हैं, एक हमारी ट्यूबलाइट होती है। अब बल्ब में क्या प्रयुक्त होता है? देखो ऑप्शन दिया है तापदीप, प्रतिदीप, ट्यूब या मेज।
ठीक है, तो ये जो हमारे बल्ब होते हैं ना, ये हमारे तापदीप्त होते हैं। अब तापदीप्त क्यों होते हैं? क्योंकि आपने कोई भी बल्ब देखा होगा, आपके घर में लगा होगा, उसमें क्या है, दो ऐसे करके तार से लगे रहते हैं। ठीक है, अब ये जो तार होते हैं ये क्या होते हैं, टंगस्टन होते हैं। ठीक है, इन तारों को क्या कहा जाता है, टंगस्टन कहा जाता है। जब हमें बल्ब की लाइट चाहिए, जब हमें बल्ब जलाना हो तो हम क्या करते हैं, स्विच ऑन करते हैं बोर्ड से। ठीक है, अब जब हमने स्विच ऑन करा तो उसमें क्या है, विद्युत प्रवाह होती है। अब जब विद्युत प्रवाह होता है तो ये टंगस्टन क्या होते हैं, गर्म हो जाते हैं। गर्म से क्या है, ये जलने लगते हैं, तापदीप्त। इसीलिए इनको कहा जाता है तापदीप्त होते हैं, क्योंकि टंगस्टन क्या होते हैं, गर्म होके जलने लगते हैं, इसलिए बल्ब को क्या कहा जाता है, तापदीप्त कहा जाता है। और जो ये ट्यूबलाइट होती है, ट्यूब लाइट को कहा जाता है प्रतिदीप्त। ठीक है, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, ए। अगला है, क्यों रोशनदान दीवार के ऊपरी भाग में स्थित होता है? रोशनदान जो हम बनाते हैं वो दीवार के ऊपरी भाग में स्थित होता है, क्यों? ऑप्शन दिया है क्योंकि अशुद्ध वायु शुद्ध वायु की अपेक्षा भारी होती है, अशुद्ध वायु शुद्ध वायु की अपेक्षा क्या है, हल्की होती है, अशुद्ध वायु कभी भारी कभी हल्की होती है, कोई अंतर नहीं होता। ठीक है, तो ये जो रोशनदान हमारे ऊपर जो बनाते हैं, इसका मेनली कारण क्या होता है कि जो अशुद्ध वायु होती है वो हल्की होती है। ठीक है, <coughs> तो ये क्या होती है, हल्की होके ऊपर उठ जाती है और रोशनदान से बाहर निकल जाती है, उसका स्थान क्या है, शुद्ध वायु ले लेती है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, बी हो जाएगा। अशुद्ध वायु शुद्ध वायु से क्या है, हल्की होती है, हल्की होकर ऊपर उठ जाती है, रोशनदान से बाहर निकल जाती है और उसका स्थान क्या कर लेती है, शुद्ध वायु ले लेती है। अगला क्वेश्चन है, बैठक और पढ़ने के लिए कमरे में कितने वाट का बल्ब लगाना चाहिए? ठीक है, आप पढ़ रहे हैं किसी रूम में या बैठे हैं तो कितने वाट का बल्ब लगाना चाहिए? तो 60 वाट का बल्ब लगाना चाहिए। ठीक है, राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका बी। अगला है, संवातन क्या है? ठीक है, ऑप्शन दिया है शुद्ध वायु का प्रवेश व अशुद्ध वायु का निष्कासन। ठीक है, हल्की वायु का ऊपर उठना और भारी वायु का नीचे आना, या उपयुक्त में से दोनों, या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो संवातन क्या होता है? पहली बात तो यही होती है, शुद्ध वायु का अंदर आना, अशुद्ध वायु का बाहर जाना। फिर अशुद्ध वायु का हल्की होके ऊपर उठना, उसका स्थान शुद्ध वायु लेना। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, सी हो जाएगा कि ये दोनों ही जो होते हैं ये संवातन के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक संवातन के अंतर्गत आता है। ठीक है, अब जी हमारा संवातन है ये दो प्रकार का होता है। ठीक है, संवातन हमारा दो प्रकार का होता है, एक होता है हमारा प्राकृतिक और एक होता है हमारा कृत्रिम। ठीक है, अब ये जो प्राकृतिक होता है इसमें एक होता है चूषण विधि, एक होता है विसरण मतलब फैलना, एक होता है ताप संवहन, एक होता है हमारा वायु की क्रिया द्वारा, वायु की क्रिया द्वारा। तो प्राकृतिक संवातन के अंतर क्या क्या आता है, मतलब हमें संवातन में क्या करना है, अशुद्ध वायु के बाहर निकालना है और जो शुद्ध वायु है उसे अंदर लाना है। ठीक है, तो प्राकृतिक संवातन के अंदर क्या है, चूषण विधि के द्वारा हम क्या करते हैं, अशुद्ध वायु के बाहर निकालते हैं और शुद्ध वायु को अंदर लाते हैं। विसरण विधि मतलब फैलना। ठीक है, ताप संवहन और वायु की क्रिया के द्वारा। अकृत्रिम में क्या आता है, देखो प्लीनल सिस्टम आता है। प्लीनम सिस्टम क्या होता है, ये जो हमारे घरों में फैन लगे रहते हैं, सीलिंग फैन, छत वाले फैन जो लगे होते हैं, ठीक है, इसके द्वारा क्या होता है, हम शुद्ध वायु को अंदर लेके आते हैं, शुद्ध वायु को बाहर भेजते हैं। और क्या होता है हमारा एग्जॉस्ट फैन होता है, एग्जॉस्ट फैन होते हैं। और क्या होते हैं, वातानुकूलित होते हैं, वातानुकूलित एसी जिसे कहते हैं। और क्या होता है, मिश्रित होते हैं। ठीक है, अब मिश्रित में कौन आता है, हमारे एग्जॉस्ट आते हैं और प्लीनल आता है। ठीक है, जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, शुद्ध वायु को अंदर लाते हैं, अशुद्ध वायु को बाहर निकालते हैं। अब हमसे प्राकृतिक संवातन के अंतर्गत पूछा था, तो प्राकृतिक वातानुकूलित मतलब एसी, तो ये तो हमारा कृत्रिम हो गया जो बिजली से चलता है। ठीक है, एग्जॉस्ट फैन ये भी हमारा कृत्रिम हो गया। संवहन धारा ये किसके अंतर्गत आती है, प्राकृतिक संवातन के अंतर्गत आती है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सोडियम बल्ब में कौन सी गैस भरी हुई होती है? सोडियम जो बल्ब होता है इसमें कौन सी गैस भरी रहती है, तो इसमें नियॉन भरी रहती है। ठीक है, राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका ए हो जाएगा। अगला है, नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया एक पिंजरा है। अब मैंने बताया जहां भी पिंजरे की बात करी हो तो वो डेफिनेशन किसकी है, एलन की है। ठीक है, राइट ऑप्शन क्या है इसका, बी है। अगला है, विक्रय के आधार पर बाजार है। अब ये जो हमारे बाजार होते हैं ये हमारे कई प्रकार के होते हैं। ठीक है, बाजार एक होते हैं हमारे समय के आधार पर, ठीक है, समय के आधार पर अल्पकालीन बाजार है, दीर्घकालीन बाजार है, है अति अल्पकालीन बाजार है। इस तरह से समय के आधार पर होते हैं, स्थानीय आधार पर होते हैं। ठीक है, कि राष्ट्रीय बाजार है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार है, कार्य के आधार पे होते हैं कि इसमें किस के टाइप का नमूना मिल रहा है, ये विशेष उसी चीज के लिए मार्केट है। तो ठीक है, ये ऐसे कार्य के आधार पे हो गए। प्रतिस्पर्धा के आधार पर मार्केट होते हैं, पूर्ण प्रतियोगिता मार्केट, अपूर्ण प्रतियोगिता मार्केट। और क्या होते हैं, विक्रय के आधार पे होते हैं, बाजार जो होता है। और किसके आधार पे होता है बाजार के प्रकार? एक होता है हमारे औचित्य के आधार पर, ठीक है, औचित्य के आधार पर मतलब फिक्स रेट, उचित मूल्य है या फिर क्या है, चोर बाजार है, इस तरह से औचित्य के आधार पे होता है। तो विक्रय के आधार पर बाजार जो होते हैं वो एक थो, थोक मार्केट होता है, ठीक है, और क्या होता है, खुदरा मार्केट होता है। तो अब हमसे विक्रय के आधार पर पूछा था, तो विक्रय के आधार पर बाजार कितने प्रकार के होते हैं? थोक होते हैं, और ये थोक लिखा है यहाँ पे, थोक होते हैं और खुदरा होते हैं, ठीक है, होलसेलर और रिटेलर, ठीक है, विक्रय के आधार पर। अब बाजार के प्रकार आपसे पूछेगा तो आप बता देंगे समय के आधार पर, स्थानीय के आधार पर, स्थान के आधार पर, कार्य के आधार पर, प्रतिस्पर्धा के आधार पर, विक्रय के आधार पर और औचित्य के आधार पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जब एक ही कंपनी विभिन्न कस्बों में, शहर में कई दुकानों का संचालन करती है तो हम बाजार को क्या कहते हैं? मतलब एक ही कंपनी है और वो अलग-अलग थोड़ी, जैसे थोड़ी-थोड़ी जगहों पे बनी हुई है, ठीक है। जैसे आपको ये है रेड टेप का शोरूम है, तो ये आपको यहाँ भी मिल जाएगा, दिल्ली में भी मिल जाएगा, गाजियाबाद में भी मिल जाएगा, नोएडा में भी मिल जाएगा, ठीक है, सब जगह आपको मिल जाएगा, ठीक है। वुडलैंड का शोरूम है, तो क्या है, <clears throat> एक कंपनी है और उसके अलग-अलग जगह पे सेम शोरूम बने हुए हैं, ठीक है। तो ये क्या कहलाती है, ये हमारा चेन मार्केट कहलाता है, ठीक है, कि एक चेन चल रही है, ठीक है, चेन की तरह क्या है, मार्केट में सप्लाई हो रही है, एक ही कंपनी है और जगह जगह वो बनी हुई है, उसकी एक चेन बनी हुई है, तो ये क्या कहलाता है, हमारा चेन मार्केट कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, गृह सज्जा का उद्देश्य नहीं है, ठीक है, अभिव्यक्ति गृह सज्जा का उद्देश्य है, उत्कृष्टता, मितव्ययता, विविधता। तो जो गृह सज्जा है ना, इसका क्या उद्देश्य नहीं है, उत्कृष्टता नहीं है, मतलब किसी व्यक्ति को ऐसे शो नहीं करके दिखाना, किसी को हमें नीचा नहीं दिखाना उसमें कि हमने गृह सज्जा कर ली, दूसरे वाले को हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ठीक है, दूसरे वाले को हम सामने वाले आदमी को नीचा दिखा रहे हैं, ठीक है। उत्कृष्टता इसका उद्देश्य नहीं होता। हाँ, अभिव्यक्ति होती है कि आप किस तरह की उसमें क्रिएटिविटी कर रहे हैं, किस तरह का अपना माइंड यूज कर रहे हैं कि अपने गृह सज्जा में, ठीक है, जिससे वो सुंदर लगे, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें, सी बी हो जाएगा, उत्कृष्टता। अगला है, नक्शे के प्रकार नहीं है, ठीक है। अब ये जो नक्शा है ये हमारे कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक होता है हमारा भूखंड योजना, जिसे हम साइट प्लान कहते हैं। एक होता है हमारा धरातल योजना, जिसे हम फ्लोर प्लान कहते हैं। एक होता है हमारा विभाजित खंड योजना, क्रॉस सेक्शनल। एक होता है हमारा बाह्य रूप एलिवेशन। एक होता है हमारा त्रिविमीय। एक होता है हमारा उद्यान योजना, लैंडस्केप।
ठीक है, अब हमसे प्रकार पूछा है, नक्शे के प्रकार नहीं है, तो नक्शे के कितने प्रकार होते हैं? छह प्रकार होते हैं, ठीक है। हो सकता है नाम में से आपसे पूछ ले कि क्या ये नक्शे का प्रकार है या नहीं है। तो भूखंड योजना, धरातल योजना, विभाजित खंड योजना, बाह्य रूप, त्रिविमीय और उद्यान योजना, ये सब क्या है? हमारे नक्शे के प्रकार हैं। और जो नहीं है, देखो भूखंड योजना है, बाह्य योजना है, पर ये जो प्रत्यक्ष योजना है ना, ये हमारी नक्शे की प्रकार नहीं है, ठीक है। भूखंड योजना भी हमारे नक्शे के अंतर्गत आता है और बाह्य योजना भी हमारे नक्शे के अंतर्गत आती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जब काला रंग किसी अन्य रंग में डाला जाता है तो इसे क्या कहते हैं, ठीक है। जब हमें कोई रंग बनाना है, कोई डार्क शेड चाहिए, तो हम क्या करते हैं, उसमें काला मिला देते हैं। अगर आप रेड कोई लाल रंग लें, उसमें काला मिला दें तो मरून रंग बन जाएगा, डार्क मरून कलर, ठीक है। ऐसे ही जब हम इसे मिलाते हैं तो वो क्या कहलाता है, देखो एक होता है हमारा टिंट, एक होता है हमारा टोन और एक होता है हमारा शेड, ठीक है। टिंट में हम क्या करते हैं, सफेद रंग मिलाते हैं। जैसे आप लाल में सफेद मिल, रंग मिला दो तो गुलाबी रंग बन जाएगा। टोन में हम ग्रे कलर मिलाते हैं, ठीक है। अब हम किसी भी कलर में क्या करें, काला रंग मिला दें, तो काला रंग जब मिलाते हैं तो वो क्या कहलाता है, शेड कहलाता है। अब यहाँ क्या है, किसी भी कलर में हमने काला कलर मिला दिया तो वो क्या कहलाता है, छाया, ठीक है, शेड कहलाता है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, थर्ड हो जाएगा। अगला है, ट्रेडमार्क द्वारा बिक्री का बाजार का उदाहरण है, ठीक है। ट्रेडमार्क है मतलब उस पर किसी ब्रांड का टैग लगा हुआ है कि ये जो वस्तु है ये ऊषा की है, ये फिलिप्स का है, ठीक है, ये गोदरेज का है, ये सैमसंग का है। इस तरह से क्या है, किसी कंपनी का उसमें मार्क लगा हुआ है। तो ये जो मार्क है किसका उदाहरण है, ऊषा पंखा, लक्स साबुन, डालडा वनस्पति, उपयुक्त सभी। तो ये जो ट्रेडमार्क होते हैं ये उपयुक्त सभी होते हैं, ठीक है। डालडे पे डालडे का लगा रहता है, लक्स साबुन और ये सब जो है ये किसके उदाहरण है, ट्रेडमार्क के उदाहरण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गायक को गाने पर की गई मेहनत के परिणाम स्वरूप मिलता है। कोई गायक है, ठीक है, उसने गाना गाया तो उसके परिणाम स्वरूप उसको जो उसने मेहनत की क्या मिलता है, वेतन किसी कर्मचारी को काम करने के बदले मिलता है, भत्ता सरकार के द्वारा मिलता है, बेरोजगारी भत्ता हो गया, महंगाई भत्ता हो गया, ठीक है, मजदूरी भत्ता हो गया। और ये जो पारिश्रमिक होती है रॉयल्टी के नाम से भी आ जाता है, ठीक है, ये जो होती है एक गायक को गाने की मेहनत पे मिलती है, ठीक है। जो ये सिंगर होते हैं, गाना गाते हैं, इनकी मेहनत के बदले इन्हें क्या मिलता है, पारिश्रमिक रॉयल्टी मिलती है, ठीक है। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, थर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मांडला एक फर्श का सजावट है, ये कहाँ का है? क्वेश्चन रिपीट हो गया तो आपको पता है कहाँ का है, राजस्थान का है मांडला। अगला क्वेश्चन है, जे I T क्या है? जे I T इसकी फुल फॉर्म है जस्ट इन टाइम, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म है जस्ट इन टाइम। और इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है प्रबंध पद्धति का प्रकार, ठीक है। ये क्या है? प्रबंध पद्धति का प्रकार है। मतलब इसमें जो प्लानिंग की जाती है ना वो तुरंत जबी की जबी की जाती है, इसीलिए इसका नाम क्या है? जस्ट इन टाइम है। मतलब इसमें पहले से कुछ भी निश्चित नहीं होता है, जो भी काम किया जाता है सडन, एकदम अचानक तभी की तभी किया जाता है, ठीक है। इसलिए इसे क्या कहते हैं? जस्ट इन टाइम कहते हैं, ठीक है। ये क्या है? ये हमारा प्रबंधन पद्धति का ही एक प्रकार है। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता के गौण अधिकार हैं, ठीक है। उपभोक्ता जो होता है इसके दो अधिकार होते हैं, एक मुख्य अधिकार होते हैं, एक गौण अधिकार होते हैं, मतलब जो द्वितीयक नंबर पे आते हैं, दूसरे नंबर पे आते हैं, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा है? गौण अधिकार पूछे हैं, द्वितीय अधिकार पूछे हैं। तो ये पहला दिया है चयन का अधिकार, सूचना का अधिकार, सुनवाई का अधिकार या फिर उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, ठीक है। तो ये जो गौण अधिकार होते हैं ये होते हैं हमारा उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार। और कौन कौन से होते हैं गौण अधिकार हमारे, ठीक है। एक होता है हमारा आवश्यकता व बुनियादी का अधिकार, एक होता है क्षतिपूर्ति का अधिकार, एक होता है हमारा स्वच्छ वातावरण का अधिकार, ठीक है। और होता है उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार। तो ये जो हमारे गौण अधिकार होते हैं, जिन्हें हम द्वितीयक अधिकार भी बोलते हैं, ये कौन से होते हैं? हमारे उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार होता है, और क्या होता है? आवश्यकता बुनियादी का अधिकार होता है, क्षतिपूर्ति का अधिकार होता है, स्वच्छ वातावरण का अधिकार होता है, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, ठीक है। ये हमारे गौण अधिकार हैं। और ये चयन का अधिकार, सूचना का अधिकार, सुनवाई का अधिकार, और एक इसके साथ आता है सुरक्षा का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार। ये होते हैं हमारे <clears throat> क्या होते हैं? ये हमारे मुख्य अधिकार होते हैं, ठीक है, मुख्य अधिकार। ये हमारे मुख्य अधिकार हैं, चयन का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, सुनवाई का अधिकार और सूचना का अधिकार। और गौण अधिकार अभी हमारे चार हैं, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, आवश्यकता बुनियादी का अधिकार, क्षतिपूर्ति का अधिकार, स्वच्छ वातावरण का अधिकार, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? फोर्थ हो जाएगा। अगला है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। अब बच्चे क्या है, बहुत ज़्यादा इसमें कंफ्यूजन हो जाते हैं कि वो जल्दी जल्दी इसका आंसर लगा लेते हैं, क्वेश्चन पढ़ते ही नहीं है। तो देखो यहाँ पर दिया विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। अब इसमें सुरक्षा लगाया हुआ है, ठीक है। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये सात जून को मनाया जाता है। और अगर आपको इसकी जगह <clears throat> खाली पूछा होता विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, तो विश्व खाद्य दिवस, ठीक है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। और विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 7 जून को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक स्ट्रेट लाइन किचन में सभी उपकरण और अलमारी किसके साथ में रखी जाती है? ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन है, इसी पे उपकरण रखे हुए हैं, इसी पे हम भोजन बनाने का काम कर रहे हैं, यहीं पे हम बर्तन साफ कर रहे हैं। तो इस तरीके का जो किचन होता है वो कितनी दीवार वाला होता है? तो ये एक दीवार वाला, दो दीवार वाला, तीन दीवार वाला, चार दीवार वाला, ठीक है। तो ये कितनी दीवार वाला होता है? एक दीवार वाला होता है, जिसपे हम खाना बनाने के काम करते हैं, उसी पे हम कटिंग कर रहे हैं, उसी पे हमारी सामग्री रखी है, वहीं हम बर्तन धो रहे हैं, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अगला है, प्रस्तावित मकान का चित्रात्मक दृश्य क्या कहलाता है? ठीक है, अब हमें चित्रात्मक दृश्य बताना है क्या कहलाता है। ऑप्शन दिया है एलिवेटेड नक्शा, ठीक है, बाह्य रूप, क्रॉस सेक्शन, विभाजित खंड, ती, तीन आयामी, ठीक है, थ्री आयामी पर्सपेक्टिव, और ये दिया है भूतलीय आयामी नक्शा या पर्सपेक्टिव नक्शा। तो जो प्रस्तावित मकान का चित्रात्मक दृश्य दिखा रहा है, मतलब उसमें हमें मकान की लंबाई, चौड़ाई और गहराई तीनों दिख रहे हैं, थ्री डी दिख रहा है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है हमारा? तीन आयामी नक्शा कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? तीन आयामी नक्शा कहलाता है। राइट ऑप्शन हो गया इसका थर्ड। देखो, जब किसी रंग को काला, जब किसी रंग में सफेद रंग मिलाया जाए तो वो क्या कहलाता है? जब कोई मुख्य रंग है, ठीक है, कोई ह्यू है, ठीक है, कोई रंग है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, कोई काला रंग मिला रहे हैं या फिर सफेद रंग मिला रहे हैं। जब हम काला मिलाएंगे तो वो शेड कहलाएगा, ठीक है, जब हम सफेद मिलाएंगे तो वो टिंट कहलाएगा। लेकिन जब कोई ह्यू है, किसी में हम काला और सफेद रंग मिला रहे हैं तो हम किस में मिलाते हैं, ठीक है, क्या ह्यू में? ह्यू तो हमारे रंगों के नाम होते हैं, मूल्य में, रंग में या क्रोमा में। क्रोमा कलर की चमक को बताता है, ठीक है। तो ये जो रंग का मूल्य होता है, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें ही हम काला और सफेद रंग मिलाते हैं, ठीक है। काला और जो सफेद रंग है वो हमारा मूल्य में मिलाया जाता है, वैल्यू में मिलाया जाता है। राइट ऑप्शन हो गया इसका बी। अगला है अनुग्रह दान कहते हैं, ठीक है, अनुग्रह दान किसे कहते हैं? पेंशन को कहते हैं, रॉयल्टी को, ग्रेजुएटी को या पैतृक संपत्ति को। तो अनुग्रह दान हम ग्रेजुएटी को कहते हैं, ठीक है। ये जो ग्रेजुएटी होती है, ये जब कोई व्यक्ति रिटायर हो जाता है उसके बाद उसको मिलता है एक मोटा अमाउंट के रूप में, इसमें सरकार भी कुछ अपना हिस्सा ऐड करती है। तो ये जो होती है ग्रेजुएटी, ये हमारा अनुग्रह दान कहलाता है, ठीक है। राइट ऑप्शन हो गया इसका थर्ड। अगला क्वेश्चन है, यदि चेक जारी होने की तिथि से तीन महीने के अंदर भुगतान प्राप्त नहीं किया जाता तो वह चेक क्या कहलाता है? मानो कोई चेक है, ठीक है, अब इस पे आज की किसी ने डेट डाल के दे दी, अगर आप तीन महीने तक इसको बैंक में नहीं लेकर जाते तो ये जो चेक है वो क्या कहलाएगा? निसार चेक, कोरा चेक, विक्रय चेक या उत्तर तिथि चेक। तो ये जो चेक होता है ये हमारा निसार चेक कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाएगा? निसार चेक कहलाएगा। अगला ऑप्शन है, अगला क्वेश्चन है, चेक की वैधता कितने दिन की होती है? ठीक है, चेक की जो वैधता थी पहले छह महीने की थी, लेकिन आरबीआई ने उसको चेंज करके कितना कर दिया? तीन महीने कर दिया। तो राइट ऑप्शन क्या है? अब कितनी है चेक की वैधता? तीन महीने है। अगर आप तीन महीने तक बैंक में चेक नहीं लेके जाते हैं, तीन महीने के बाद लेके जाते हैं, तो वो चेक क्या है आपका? खराब चेक हो जाता है। देखो, चेक की वैधता को कब छह माह से घटाकर तीन माह कर दिया गया था? तो आरबीआई ने कब करा था इसे? एक अप्रैल 2012 में क्या कर दिया था, इसे घटाकर छह माह से तीन माह कर दिया था आरबीआई के द्वारा। अगला है, बराबर बराबर व्यय की विधि किसके द्वारा प्रयोग की जाती है? अब हमारी जो व्यय की विधियां हैं वो कई प्रकार की होती है। जहाँ पे बराबर बराबर व्यय की विधि होती है वो कब होती है? जब पति और पत्नी दोनों नौकरी करने वाले हों, ठीक है। जब क्या है, बराबर बराबर व्यय की विधि होती है। जब आय व्यय से अधिक होती है तो ये क्या होती है? हस्तमुक्त विधि होती है। जहाँ पे क्या है, आय क्या है, व्यय से अधिक है, ठीक है। जब आय और व्यय बराबर होते हैं, जब दोनों बिल्कुल बराबर बराबर होते हैं, तो ये होती है समान वेतन विधि, ठीक है। जब कोई एक नौकरी करने वाला होता है तो ये होती है हमारी उचित मांग की विधि, ठीक है। जब बराबर बराबर व्यय हो रहा है तो पति पत्नी दोनों नौकरी करने वाले हैं। जब आय व्यय से अधिक है तो वो हस्तमुख विधि है। जब आय व्यय के बराबर है तो वो समान वेतन वाली विधि है। जब कोई एक नौकरी करने वाला होता है तो वो होती है उचित मांग की विधि। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, बराबर बराबर व्यय की विधि, पति पत्नी दोनों नौकरी करने वाले। अगला है जीवन बीमा। जो ये एल का इंश्योरेंस होता है, जीवन बीमा जो होता है, ये क्या होता है? ये एक बंद पत्र होता है, ये एक समझौता होता है जो कहता है कि आप हमें थोड़ा दें और इसके बदले हम आपको बहुत सारा देंगे, ठीक है। ये कहता है जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी। इस तरीके की इसमें योजनाएं होती हैं कि वो आपके रहते रहते भी आपकी हेल्प करती हैं और आपके बाद भी आपके उत्तराधिकारी की आपकी मदद करती हैं। तो ये जो एल आई सी होती है ये क्या होता है? एक बंद होता है, एक बॉन्ड के समान होता है, एक समझौता होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा भारतीय बीमा का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? ठीक है, भारतीय बीमा व्यवसाय का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो ये हुआ था हमारा 19 जनवरी 1956 में। क्या हुआ था? भारतीय बीमा व्यवसाय का राष्ट्रीयकरण हुआ था, ठीक है, 19 जनवरी 1956 में। एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? तो एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? ये हमारी हुई थी, एलआईसी की जो स्थापना हुई थी ये हमारी हुई थी 1 सितंबर 1956 को, ठीक है। कब हुई थी एलआईसी की स्थापना? ये हमारी 1 सितंबर 1956 को हुई थी। अगला क्वेश्चन है, आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या है? आरटीजीएस जो होता है ये पैसे ट्रांसफर करने का ही एक तरीका है जो हम ऑनलाइन ट्रांसफर करते हैं। आजकल मनी एक बैंक से दूसरे बैंक में भेजते हैं या किसी को पेटीएम करते हैं, गूगल पे करते हैं, एनईएफटी करते हैं, आईएमपीएस करते हैं। इसी तरह से ये आरटीजीएस होता है, ऑनलाइन पैसे ट्रांसफर करने का ही एक तरीका है, ठीक है। ऑनलाइन पैसे ट्रांसफर करने का एक तरीका है। और इसकी फुल फॉर्म हमसे पूछी है तो इसकी फुल फॉर्म है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन क्या है इसका? राइट है। अगला है, गृह लक्ष्मी बीमा योजना कब की गई थी? ठीक है, गृह लक्ष्मी बीमा योजना हमें बताना है कब की गई थी, तो ये की गई थी 1975 में, ठीक है, 1975 में गृह लक्ष्मी बीमा योजना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, आय रेवेन्यू के मामले में सबसे बड़ा निजी बैंक कौन सा है? जिसका रेवेन्यू सबसे ज्यादा है वो बैंक कौन सा है? क्या आईसीआई बैंक है, एक्सिस बैंक है, एचडीएफसी है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, बीओबी बैंक है? तो कौन सा है जिसका रेवेन्यू सबसे ज्यादा है? वो हमारा एचडीएफसी है, ठीक है। कौन सा बैंक है? एचडीएफसी है। तो ये हमारे होम मैनेजमेंट के कुछ क्वेश्चंस बच रहे थे, आज हमने वो कंप्लीट कर दिए। कुछ और इंपॉर्टेंट मिलेगा तो वो हम बीच-बीच में कराते रहेंगे। अब आजकल हमारा एक्सटेंशन एजुकेशन चल रहा है, तो आप हमारे साथ डेली जुड़े रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए और मेहनत करते रहिए, ठीक है।